स्वागत है दोस्तों आपका अपना न्यूज़ सबका interviwe में। दोस्तों आज हम एक ऐसी पर्सनालिटी के बारे में बात करने वाले हैं। जीवन में घर वालों का, मम्मी पापा का एक लक्ष्य होता है, टारगेट होता है, गुरु का भी लक्ष्य होता है कि कुछ ना कुछ करना है। सिर्फ एक लक्ष्य डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है और एयरफोर्स बनना है। लेकिन जो शख्स एयरफोर्स बनने के लिए इतना उत्तेजित होता है उसके बारे में आज हम बताने वाले हैं। एक बहुत ही छोटा लड़का है जो बहुत पहले से ही अपने बारे में सोच रखा है कि हमें आगे करना क्या है। तो इनसे हम बात करेंगे, इनके बारे में सब दर्शक लोग जानेंगे कि ये कैसे पढ़ते हैं, कितने घंटे पढ़ते हैं, क्या इनको बनना है, ये खुद अपन बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका अपना interviwe में। तो इनसे कुछ सवाल जवाब किया जाएगा। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम युवराज तिवारी है।
अच्छा, आपका उम्र क्या है?
मेरा उम्र तेरह साल है।
अच्छा, कौन से स्कूल में पढ़ते हैं?
मैं ज्ञान भारती हाई स्कूल में पढ़ता हूँ।
क्या करना चाहते हैं अपने कुछ दर्शकों के बताइए कि ज़िंदगी जीवन में अ, कोई भी लक्ष्य होता है तो उसको कैसे मतलब किया जाए शुरू से ही, और आप कुछ बताइए इनके बारे में, क्या क्या आप बनना चाहते हैं?
मैं बनना चाहता हूँ एयरफोर्स। इसके लिए मैं बहुत पहले से तैयारी कर रहा हूँ। बहुत मतलब भाग दौड़ मुझे करना पड़ रहा है इसके कारण।
जी। अच्छा, हम देखें कि आप भाग दौड़ कर रहे हैं, कहाँ कर रहे हैं, कहाँ में कर रहे हैं? ये देखिए, बोलिए, कहाँ भाग रहे हैं, बोलिए कुछ बताइए।
मैं जैसे वही लटकने वटकने का तैयारी कर रहा हूँ लंबा।
का
वही जो बांस पे करके ऐसे लटकते ना है, वही।
हम्म। तो आपको एयरफोर्स बनना है तो आप कह रहे हैं कि भाग दौड़ कर रहे हैं तो लटके टंगाएंगे मरेंगे, का ला ये सब कर रहे हैं?
हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मेरे पिताजी बहुत एक गरीब किसान हैं।
जी, तो आपको लटकने के लिए कह रहे हैं, कहीं टंगाने के लिए कह रहे हैं? तो गरीब है तो इससे का वो बनता है, गरीब है तो आगे बोलिए।
जैसे मेरे पिताजी बहुत गरीब है आदमी है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि मैं कुछ जॉब करके मैं अपना और ऊपर जाने का मैं प्रयास कर रहा हूँ।
ठीक है, तो लटक के ऊपर जाएगा, कैसे जाएगा कि भाग के जाएगा?
नहीं, लटकने और भागने से नहीं, जैसे हम लटकेंगे तो लंबा होंगे, उससे एयरफोर्स में जैसे कम हाइट हो जाता है, इसलिए बहुत को मैं वीडियो में देखता हूँ बहुत छठे जा सकते हैं, इसलिए मैं लटकता हूँ, दौड़ता हूँ सुबह में उठ के, यही सब एक्सरसाइज ये सब करता हूँ।
अच्छा, आप कुछ अपने बचपन के बारे में बताइए, कैसे गुजरा, कैसे फैमिली है आपके, बिलोंग करते हैं, क्या पापा करते हैं, घर वाले कैसे हैं?
मेरे पापा जैसे मैं अभी तुरंत बोला था, एक गरीब किसान हैं। हम बहुत मतलब छोटे से ही खेती बाड़ी में कुछ ज़्यादा ही मेरे पापा आकर्षित हैं उसी की तरफ़। उसी को हम देख समझ करके हम एयरफोर्स बनना चाहते हैं।
जी, बहुत ही अच्छा है। एक चीज़ बोलना चाहिए कि अगर आप किसी चीज़ को शिद्दत से पाले तो आपने ओम शांति ओम के डायलॉग सुना होगा कि किसी चीज़ को आप शिद्दत से पाले तो पूरी कायनात उसको मिलाने की साजिश करते हैं। बहुत अच्छा आपका लक्ष्य है। तो अभी आप तो किस क्लास में हैं?
मैं अभी सेवेंथ क्लास में हूँ।
सेवेंथ क्लास में है। तो आपको पूरा क्राइटेरिया मालूम है कि क्या किस टाइप पे फॉर्म आएगा, कैसे अप्लाई इसको किया जाता है?
नहीं, अभी तो नहीं मालूम है।
अच्छा।
अभी जो कुछ कुछ मालूम है वो फिर और ज़्यादा जैसे जैसे मेरा उम्र बढ़ता जाएगा, दिमाग बढ़ता भी जाएगा।
जी जी। और आप अपने जो आपके दर्शक जो देख रहे हैं, जो बच्चे आपसे प्रेरणा ले रहे हैं, उनके बारे में आप बताइए कि वो कैसे मतलब पढ़ाई शुरू कर दें, कैसे करें कि अभी से ही उनको मतलब इस चीज़ में आगे फिर किस चीज़ का टेंशन ना लेना पड़े और आगे कर सके। कुछ बताइए अपने दर्शकों के बारे में।
हम ये बताना चाहते हैं कि जो बच्चे अभी हमको देख रहे हैं, वो अच्छे से मन लगा के पढ़ाई करें, हमको से अच्छा से प्रेरणा लें और मैं आगे वीडियो में आपको ये सब बताऊँगा।
अच्छा, और आपका गांव कहाँ पे है?
मेरा गाँव कोकरसा है।
अच्छा, कोकरसा। तो देखिए दोस्तों, जीवन में पढ़ाई करते हैं तो घर वाला का सबका लक्ष्य होता है, कुछ न कुछ गुरु भी लक्ष्य देते हैं, लेकिन एक लक्ष्य एयरफोर्स बनना है और अभी से ही तैयारी शुरू कर दिया है। तो जितने दर्शक देख रहे हैं सबका इंटरव्यू तक उनसे यही है कि पढ़ाई लिखाई कीजिए और युवराज के जैसा बनिए, ताकि जीवन में किसी प्रकार का अच्छा संघर्ष या कोई भी आए तो उससे आप लड़ सकते हैं। Thank you. सबका इंटरव्यू में आपका स्वागत है।